हेलो, नमस्ते। आज मैं एक नई रेसिपी के साथ आ गई हूँ आप लोग के साथ शेयर करने के लिए। सुबह का टाइम में भी बना के खा सकते हैं ब्रेकफास्ट, और शाम की टाइम में चाय के साथ भी ले सकते हैं आप। ये रेसिपी बहुत tasty यम्मी बनते हैं। चलिए अभी हम शुरू करते हैं। मैंने ये मीडियम साइज़ के आलू ली है, इसको कद्दूकस कर रही हूँ। आप भी इस तरह से कद्दूकस कर लीजिए। ये रेसिपी बनाने के लिए आलू बॉयल नहीं होना चाहिए, कच्चे ही आलू चाहिए। अभी मैं आलू को यहाँ पर पानी पे तीन चार बार अच्छे से धो लूँगी और पानी में भिगा के आलू को रख दूँगी। अभी चले हम यहाँ पर आलू को अच्छे से धो लेते हैं इस तरह से, देखिए। अभी हम यहाँ पर बॉल पे लेते हैं एक कप सूजी, और इसी कप से नाप के लिया है मैंने यहाँ पर बेसन। सूजी और बेसन को मिक्स कर देंगे और हम यहाँ पर ले रहे हैं स्वादानुसार नमक और थोड़ी सी धनिया का पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसके साथ हम यहाँ पर मिक्स कर देंगे अच्छे से, अच्छे से मिल जाए सब जगह में। अभी हम यहाँ पर डाल देंगे थोड़े थोड़े पानी करके, पहले बैटर को अच्छे से मिक्स कर देंगे, लम्स ना आ जाए इस तरह से। अभी हम यहाँ पर ऐसे मिक्स करने के बाद पानी और डालनी है क्योंकि सूजी फूल जाएँगे, बेसन और सूजी का मिक्सर अच्छे बन जाएँगे दोनों भी। ये देखिए, आप यहाँ पर चाहे तो अजवाइन भी थोड़ी सी डाल सकते हैं। अभी इस टाइम पानी देखते हैं, मैंने ये एक कप पूरा लिया है, अभी भी मुझे कम लग रही है पानी। इस तरह ये देखिए मोटाई है अभी। अभी और मैं हाफ कप पानी डाल रही हूँ यहाँ पे। अभी हो गया मिक्स अच्छे से और हम इसको अलग से साइड करके रख देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद अभी हम यहाँ पर लेंगे एक पैन। पैन में मैंने दो चम्मच ऑयल लिया है, कुकिंग ऑयल, और यहाँ पर मैं जीरा डाल रही हूँ हाफ चम्मच और Kali Rai हाफ चम्मच, और यहाँ पर मैं एक चम्मच सफ़ेद वाला तिल ले रही हूँ। ये तिल डालने से अच्छी दिखते हैं हम लोग का ये रेसिपी और स्वाद भी बढ़ते हैं, इसका फ्लेवर भी अच्छे आते हैं। एक मिनट तक हम इसको ऐसे लो फ्लेम में भून लेंगे और आलू डाल देंगे इसी टाइम।
अभी बेसन और सूजी का घोल यहाँ पे डाल देंगे इस तरह से और लो फ्लेम करके इसको अच्छे से पकाएँगे। आलू भी पक जाएँगे और सूजी और बेसन भी अच्छे से पक जाएँगे। और मैं यहाँ पर प्लेट पे थोड़ी सी ऑयल डाल के ब्रश करके रख दे रही हूँ। इसी टाइम हमें रखना है। ये देखिए अच्छे से पक रही है सूजी, बेसन और आलू। हमें इस तरह से लो फ्लेम करके पकानी है। पैन में ना चिपके, इसलिए हमें इसको अच्छे से चलाते रहनी है। अच्छे से पक जाने से पैन में नहीं चिपकेंगे ये। जहाँ आप लेके जा रहे हो वो वहीं पे जाएँगे, तभी हमारे ये बटर तैयार हो जाएँगे। अभी मैं यहाँ पर प्लेट पे निकाल दे रही हूँ। अभी बहुत गर्म है, इसलिए इसको थोड़े से ऐसे फैला देंगे ठंडे होने के लिए। दो तीन मिनट का बाद ये थोड़े ठंडे हो जाएँगे, तभी हमें यहाँ पर वेजिटेबल डालने हैं। मैं यहाँ पर चॉपिंग किया हुआ प्याज ले रही हूँ दो तीन चम्मच, और दो चम्मच जैसी गाजर ले रही हूँ। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ shimla mirch दो चम्मच। और यहाँ पर लूँगी मैं मटर, बॉईल किया हुआ मटर है ये, मैंने थोड़ी सी क्रश कर दिया। अभी हम यहाँ पर डाल देंगे थोड़ी सी Ginger chopping किया हुआ। और हम यहाँ पर डालेंगे हरी मिर्च। मैंने थोड़ा स्पाइसी करने के लिए दो चम्मच यूज़ किया है, आप कम ज़्यादा देखिए। और यहाँ पर लहसुन डाल दिया है एक चम्मच। और यहाँ पर मैं थोड़ा स्पाइसी बनाने के लिए Chilli flakes भी डाली है। और यहाँ पर धनिया पत्ता भी चॉप करके डाल दिया है। अभी हम यहाँ पर मिक्स करेंगे इसे। बहुत गर्म है। हाथ पे अच्छे से तेल लगा लेना और इस तरह से मिक्स कर देना, क्योंकि सूजी और ये बेसन जब हमें ऐसे पकाने होते हैं तो थोड़ा सा ये चिपचिपा सा रहते हैं और ज़्यादा चिपचिपा हुआ तो फिर आप थोड़े से बेसन को भी यूज़ कर सकते हैं हल्के से। और इस तरह से मिक्स करने के बाद एक बार ट्राई कर लेते हैं बन गया कि नहीं। नहीं बना तो फिर हम थोड़े से यहाँ पर बेसन डाल देंगे। इस तरह से हाथ में ले लेना, थोड़ा गर्म है, ध्यान से बन रहा है ये। ये देखिए अच्छे से बन गया। हमें इस तरह से बनानी है। ज़्यादा मोटा भी मत रखिए, ज़्यादा पतला भी मत रखिए, थोड़ा मीडियम साइज़ बना लेना, क्योंकि हमें दो साइड से पकानी है तो अंदर तक पक जाए। इस तरह से हमें सब बना देनी है इस तरह से। ये देखिए अभी मैंने यहाँ पर हाई हीट करके तेल को पका के रखी हुई थी, तो हमें यहाँ पर एक एक पीस इस तरह से डाल देनी है। अभी भी हाई फ्लेम ही रखना। दो मिनट के बाद हमें इसको मीडियम फ्लेम पे रखनी है।
नहीं तो ये अच्छे से टाइट नहीं बनेंगे, क्रंची बनानी है हमें। इसीलिए इस तरह से हल्के हल्के हाथों से थोड़ा हिला के रख देना। दो मिनट के बाद ऊपर से थोड़े से इस तरह से तेल को डाल देना, गरम गरम तेल। अभी हमें यहाँ पर मीडियम फ्लेम करके पकानी है। एक पीस मैं दिखा रही हूँ, ये देखिए अंदर से सॉफ्ट है। इस तरह से फोल्ड कर देंगे। ये देखिए ब्राउन हो रहे हैं। हमें थोड़े डार्क ब्राउन करनी है इसको, क्योंकि अच्छे से पकना चाहिए। वेजिटेबल भी डाली हुई है अंदर में। इस तरह से ये देखिए। आपको सुबह का breakfast में खाने का मन है तो आप इस तरह से शेप बना के फ्रीज़र में रख दीजिए और सुबह सुबह ऑयल में फ्राई करके आप breakfast में भी खा सकते हैं और आप शाम का टाइम में चाय के साथ भी ले सकते हैं, बच्चों को टमाटो केचप के साथ खिला सकते हैं। एक बार आप ये बनाना तो बनते हैं, एक बार ट्राई कीजिए कैसे बनेंगे ये recipe. और आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिए और आप ऐसे प्यार बनाते रहना मेरा वीडियो पे। सब्सक्राइब, लाइक करना ना भूलें। Thank you.